अस्सम के दुबरी में प्रह्मपुत्र नदी में एक नाव डूब गई इस हाथसे में जिले के वरिष्ट अधिकारियों समयत कई लोगों के डूबने की सुच्रा है एक अधिकारी ने इस दुर्खटना की जानकारी देते हुए कहा कि गुरुवार को एक निर्माना धिन पूल के पास कटाव की जाच के लिए टीम जा रही थी और एक नाव के पलट जाने से अधिकारियों सहित कम से कम साथ लोग नापता हो गई है उन्होंने कहा कि दुबरी फुलवारी पूल के पास एक छोटा पैनल है टीम लकडी की नाव पर चैनल पार कर रही थी कि तब ही ले किसी चीज़ से टकरा गई और नाव पलट गई नाव में लगवक 30 लोग सवार थे जिन मेंसे कई लोग दुबरी सरकल कार्याले से थी सीमा सुरक्षाबल की टीमों को खोज और बचावकारे में लगाया गया है अंबह मुथर ने कहा कि लापता साथ लोगों में सरकल अधिकारी संजु दास भी शामिल है उन्हें बचाने के प्रयास जारी है हमें उमीद है उन्हें जल्द ही सुरक्षित और स्वस्त खोज लि झाल झाल